श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए दोस्तों, हम सभी लोगों को पता है कल दिनांक अट्ठाईस अक्टूबर को शनिवार के दिन पूर्णिमा तिथि पड़ने जा रही है। तो देखिए दोस्तों, यदि आपके जीवन में बहुत ही ज़्यादा संकट है, बहुत ही ज़्यादा आपके जीवन में विपत्तियां आती हैं, चाहे धन से जुड़ी हुई या फिर आपका जो व्यापार है वो अच्छे से नहीं चल पा रहा हो, चाहे आपकी जो नौकरी जो है वो ढंग से नहीं चल पा रही हो, चाहे आपके विवाह से जुड़ी हुई किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या हो, या फिर बच्चे ढंग से पढ़ते नहीं हैं, बहुत ही ज़्यादा जीवन में विघ्न उत्पन्न हो रहे हैं, तो देखिए दोस्तों आज का ये वीडियो विशेषकर आपके लिए ही है। तो देखिए दोस्तों, किसी भी प्रकार की आपके जीवन में कोई भी समस्या चल रही है तो पूज्य गुरुजी हमेशा कहते हैं, तो दोस्तों शनिवार के दिन आप एक गुड़ के टुकड़े से ये विशेष उपाय कर लेते हैं तो आपके जीवन की सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं। तो देखिए दोस्तों, यह उपाय आपको पूर्णिमा तिथि पे करने के बाद आपके जीवन में कुछ ही दिनों में आपको फायदा देखने को मिलेगा और आपके जीवन में बहुत अधिक परिवर्तन होगा। तो देखिए दोस्तों, पूज्य गुरुदेव की कथा को सुन करके और समझ करके आपको समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन दोस्तों उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। आप भी भगवान शिव के अनन्य भक्त हैं तो साथ ही साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। तो देखिए दोस्तों, हमारे धर्मशास्त्र में कहा जाता है तो दोस्तों शनिवार का जो दिन है वो भगवान हनुमान जी को भी समर्पित होता है और महादेव की जी के रुद्र अवतार है वो हनुमान जी ही हैं और हनुमान जी हमारे जीवन से सारे संकट, सारी बाधाओं और सारे विघ्नों को दूर कर देते हैं। इसीलिए आपको गुड़ का बहुत ही विशेष चमत्कारी उपाय जरूर करना है। तो देखिए दोस्तों, आज की इस हम वीडियो में आपको दो महाविशेष चमत्कारी उपाय बताने वाले हैं। तो देखिए तो देखिए दोस्तों, पहला जो उपाय होगा वो आपके जीवन से सारे संकट, सारी विपदाओं, सारे कष्टों को दूर करने के लिए होगा। और देखिए दोस्तों, दूसरा जो उपाय, अगर आपके जीवन में कर्ज बहुत अधिक है, यदि आपके घर में तेज नहीं है, यानी कि घर का प्रत्येक व्यक्ति हमेशा उदास ही उदास रहता है, घर में लड़ाई झगड़े बहुत अधिक होते रहते हैं, अगर घर में किसी को भी सफलता प्राप्त नहीं हो पा रही है, तो दोस्तों विशेषकर जो लोग नौकरी ढूंढ रहे हैं उनको ये उपाय करने से बिल्कुल भी चूकना नहीं है। देखिए दोस्तों, जिनको सफलता नहीं मिल पा रही, जिनकी दुकान नहीं चल पा रही है, देखिए दोस्तों उन्हें ये दूसरा चमत्कारी उपाय जरूर करना है। तो देखिए दोस्तों, दोनों ही उपाय बहुत ही प्यारे से होने वाले हैं। जो भी उपाय आपको उचित लगता है उसको आप कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, पहला उपाय करने के लिए मात्र आपको दो गुड़ के टुकड़े लेना है। तो देखिए दोस्तों, यदि आपके पास गुड़ के टुकड़े हैं तो आप गुड़ के टुकड़े भी ले सकते हैं, यदि आपके पास लाल चंदन है तो आप लाल चंदन भी ले सकते हैं। इन दोनों सामग्री में से आपको एक ही सामग्री लेना है, इस बात का आपको विशेष करके ध्यान रखना है। तो देखिए दोस्तों, या तो आपको लाल चंदन लेना है या तो आपको गुड़ लेना है, दोनों में से एक ही सामग्री आपको लेना है। तो देखिए दोस्तों, शनिवार का दिन है, इसलिए आपको लाल चीजों का प्रयोग तो अवश्य ही करना है। तो देखिए दोस्तों, जो लाल रंग की चीजें हम प्रयोग करते हैं, जो हमारे जीवन में शनि दोष होता है वह दूर हो जाता है। और देखिए दोस्तों, लाल रंग तो हनुमान जी को बहुत अधिक प्रिय होता है। और देखिए दोस्तों, ये लाल रंग जो है वो मंगल देव को भी आकर्षित करता है। और इसी के साथ में आपको एक लोटा जल लेना है, जल आपको तांबे के पात्र के अंदर ही लेना है। और इसी के साथ में आपको एक फूल वाली लौंग भी ले ली है। अब दोस्तों इन तीनों सामग्री को लेकर के आपको पहुंच जाना है भगवान शिव जी के मंदिर में। तो देखिए दोस्तों, पूज्य गुरुदेव ने कहा है यह उपाय आप सुबह से लेकर शाम तक किसी भी समय कर सकते हैं।
यदि दोस्तों आप यह उपाय प्रदोष काल के समय में करना चाहते हैं तो आप प्रदोष काल के समय में भी यह चमत्कारी उपाय कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले आपके पास जो एक लोटा जल है उसमें से आपको थोड़ा सा जल गणेश जी वाले स्थान पर समर्पित करना है। फिर दोस्तों थोड़ा सा जल आपको भगवान कार्तिकेय जी वाले स्थान पर समर्पित कर देना है। फिर दोस्तों आपको थोड़ा सा जल माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर समर्पित कर देना है। फिर दोस्तों आपको थोड़ा सा जल माता पार्वती वाले स्थान पर यानी कटी वाले भाग पर थोड़ा सा जल समर्पित कर देना है। यानी कि दोस्तों थोड़ा थोड़ा जल आपको चारों स्थानों पर समर्पित कर देना है और अंत में आपको उस पात्र के अंदर थोड़ा सा जल जरूर बचा लेना है। तो देखिए दोस्तों अब आप जो गुड़ के टुकड़े या लाल चंदन में से जो भी सामग्री लेकर के आए हैं आप उसको आपको उसी पात्र के अंदर डाल देना है, या फिर आप गुड़ के टुकड़े को लेकर के आए हैं तो आप गुड़ के टुकड़े को उसके अंदर डाल दीजिए, या फिर लाल चंदन को लेकर के आए तो आप लाल चंदन को उसके अंदर डाल सकते हैं। और अब दोस्तों आपके पास जो एक फूल वाली लौंग है उसको आपको अपने सीधे हाथ में रखना है। फिर दोस्तों आपकी जो भी विपदाएं, आपकी जो भी विशेष समस्याएं हैं, फिर या फिर दोस्तों आपकी कोई भी विशेष मनोकामनाओं से करते हुए आपको इस लौंग को उसी पात्र के अंदर डाल देना है। तो देखिए दोस्तों इस लोटे के अंदर आपने अब गुड़ वाला जल तैयार किया, उसके अंदर आपने एक फूल वाली लौंग डाली है। तो अब दोस्तों आपको इस जल को भगवान शिव जी की शिवलिंग पर धीरे धीरे पतली धार में भगवान शिव जी की शिवलिंग पर धीरे धीरे समर्पित कर देना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं इस मंत्र का लगातार जाप करते हुए। तो देखिए दोस्तों जैसे ही ये जल आप भगवान शिव जी की शिवलिंग पर समर्पित कर देंगे तो देखिए दोस्तों यह जो जल है भगवान शिव जी की शिवलिंग से होते हुए जलाधारी से बहता हुआ आएगा। तो इसको आपको अपने सीधे हाथ में थोड़ा सा ले लेना है और इस जल का आपको छिड़काव अपने स्वयं के ऊपर कर लेना है। तो देखिए दोस्तों इस प्रकार से आपने छिड़काव कर लिया तो आपके जीवन की सारी परेशानियां, सारे दुख दर्द कष्ट पीड़ा सभी दूर होंगी। तो चलिए अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं पूज्य गुरुजी द्वारा बताए गए दूसरे विशेष चमत्कारी उपाय के बारे में। तो देखिए दोस्तों यह जो उपाय है विशेषकर संकट मुक्ति के लिए यह चमत्कारी उपाय है। तो देखिए दोस्तों यदि आपको नौकरी को लेकर समस्याएं, आपके जीवन में धन प्राप्ति की समस्याएं हैं या फिर आपके जीवन में कर्ज की समस्या बहुत अधिक है, आप अपना कोई भी कार्य करने से पहले ही उसमें असफल हो जाते हैं, तो इन सभी संकटों को दूर करने के लिए आपको ये विशेष चमत्कारी उपाय जरूर करना है। देखिए दोस्तों आपके जीवन में कोई भी बड़े से बड़ा कर्ज है वो भी दूर होगा और साथ ही साथ या फिर आपके जीवन में शनि ग्रह की वजह से आपके विवाह में उत्पन्न उत्पन्न हो रही हैं तो वह भी दूर होंगी। देखिए दोस्तों सबसे पहले आपको इस उपाय को करने के लिए दो लौंग लेनी है। लौंग दोस्तों आपको फूल वाली लेनी है, लौंग आपको साबित लेनी है, लौंग कहीं से खंडित नहीं होनी चाहिए, इस बात का आपको विशेष करके ध्यान रखना है। और दोस्तों इसी के साथ में आपको एक से दो बूंद शहद लेना है। तो दोस्तों अब इन दोनों सामग्री को लेकर के आपको पहुंच जाना है भगवान शिव जी के मंदिर में पूर्णिमा तिथि पर। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले आपके पास जो दो लौंग है और जो आपके पास शहद है, उन दो लौंगों को आपको उन शहद के अंदर बहुत ही अच्छी तरीके से डुबो देना है, यानी कि आपको लौंग के ऊपर शहद का बहुत ही अच्छी तरीके से लेपन कर देना है। फिर दोस्तों आप इन दोनों लौंगों को भगवान शिव जी की शिवलिंग पर समर्पित कर देना है, मंगलेश्वर महादेव जी का मन में स्मरण करते हुए। देखिए दोस्तों लौंग को समर्पित कर देने के बाद आपके जीवन में जितनी भी कर्ज की समस्या है या फिर आपके कोई भी कार्य अटक रहे हैं, कोई भी कार्य आपके परिपूर्ण नहीं हो पा रहे हैं या फिर आपके विवाह में समस्या उत्पन्न हो रही है, देखिए दोस्तों आपके जीवन में जो भी संकट या समस्या उनको आपको भगवान शिव जी से कहना है और इन्हें दूर करने के लिए आपको भगवान शिव जी से प्रार्थना कर लेनी है। तो देखिए दोस्तों इस उपाय को आप दूसरे प्रकार से भी कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों इस उपाय को करने के लिए आपको मात्र दो फूल वाली लौंग लेनी है और इसी के साथ में आपको एक दीपक लेना है।
और इसी के साथ में आपको कपूर के टुकड़े लेना है। तो दोस्तों सबसे पहले जो कपूर के टुकड़े हैं आपको उसी दीपक के अंदर डाल देना है। फिर दोस्तों आपको इस दीपक को प्रज्वलित करना है और ये दो लौंग है आपको उसी कपूर के अंदर डाल देना है, यानी कि उस दीपक के अंदर डाल देना है। तो दोस्तों आपके जीवन में जो भी कर्ज की समस्या है ऐसी कामना करते हुए आपको ये दो लौंग को उसी दीपक के अंदर डाल देना है। तो देखिए दोस्तों इस कपूर और लौंग से आपको महादेव जी की वहीं पर खड़े होकर के आरती करना है। तो देखिए दोस्तों कपूर और लौंग की आरती करने के बाद आपको इनको ठंडा होने के लिए वहीं पर रख देना है। दोस्तों दीपक के अंदर जो भस्म तैयार होगी लौंग और कपूर की का आपको अच्छे तरीके से चूरा कर लेना है और इस भस्म को आपको भगवान शिव जी की शिवलिंग पर समर्पित कर देनी है, मंगलेश्वर महादेव जी का मन में स्मरण करते हुए। तो देखिए दोस्तों जैसे ही आप भगवान शिव जी की शिवलिंग पर इस भस्म को अर्पित करेंगे तो आपके जीवन में जो भी संकट है वो सभी दूर होने लगेंगे, कर्ज की आपकी सारी समस्याएं दूर होने लगेंगे, आपके जो भी शत्रु होंगे वो आपकी सभी समस्याओं से दूर होने लगेंगे, आपके ऊपर किसी का भी बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा। दोस्तों आपके जीवन की सारी समस्याएं दूर हो ऐसी शुभ भाव के साथ आपको यह चमत्कारी उपाय कर लेना है। देखिए दोस्तों इस प्रकार से शनिवार के दिन किए जाने वाले पूर्णिमा तिथि पर किए जाने वाले हमने दो विशेष चमत्कारी उपाय आपको बताए हैं, जिनको आपको करने से बिल्कुल भी चूकना नहीं है इस पूर्णिमा की तिथि पर, क्योंकि ये दिव्य पूर्णिमा कई सालों बाद बन रही है, ऐसा संयोग कई सालों बाद बन रहा है। देखिए दोस्तों पूज्य गुरु ने कहा इस उपाय को करने मात्र से आपके घर में धन धान के भंडार बढ़ जाएंगे, आपके घर में किसी भी बात की कमी नहीं रहेगी। उपाय को करते समय आप किसी भी प्रकार की गलती ना करें, इस बात का आपको विशेष करके ध्यान रखना है। उपाय से जुड़ा हुआ अगर आपको कोई भी सवाल पूछना है तो आप हमसे कॉमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। तो दोस्तों उपाय को करते समय आप किसी भी प्रकार की गलती ना करें, इस बात का आपको विशेष करके ध्यान रखना है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। श्री शिवाय नमस्ते, हमारा महादेव।